हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने POCO C65 android mobile phone में आप जो है अपने वाईफाई के इंटरनेट की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं अगर आपके वाईफाई का इंटरनेट नहीं चल रहा है तो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके वाईफाई का इंटरनेट जो है, वाईफाई जो है ना कनेक्टेड होने पर भी वाईफाई का इंटरनेट नहीं चलता है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो वाईफाई को ना बंद करना है, ठीक है, और अपने मोबाइल फोन को रिबूट करना है। फोन को रिबूट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आएगा, इसमें आपको रिबूट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है <coughs> हमारे फोन के android सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन की ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है फोन की नेटवर्क सेटिंग ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण वाईफाई का इंटरनेट सही से चलता नहीं है, ठीक है। तो मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। रीसेट आप लिखेंगे तो नीचे आपको ना थोड़ी देर में एक ऑप्शन शो हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ी देर में थोड़ा वेट करना होगा। देखिए wifi reset, wifi mobile and Bluetooth, इसे टैप करना है। आप ये जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस पेज में ओके का बटन टैप करना है। आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे वाईफाई का इंटरनेट जो नहीं चल रहा है ना, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके वाईफाई के इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना एक काम और करना है। देखिए अगर आपने अपने घर के अंदर वाईफाई का कनेक्शन ले रखा है ना, तो वाईफाई का जो राउटर होता है उसका प्लग जो होता है ना बिजली के बोर्ड से निकाल के उसे बिजली के बोर्ड में दोबारा से लगा देना है, ठीक है। ये फिर आपको जो है दस पंद्रह मिनट बाद आपको जो है कनेक्ट करके देखना है कि इंटरनेट काम कर रहा है नहीं कर रहा है, ठीक है। इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। और दोस्तों आपको ना एक काम और करना है। देखिए आपका जो वाईफाई कनेक्शन अगर आपने ले रखा है ना, तो उसके वाईफाई का जो वाईफाई का जो सर्विस प्रोवाइडर होता है या फिर उसका कस्टमर केयर है जिससे आपने ले रखा है वाईफाई कनेक्शन, उसके कस्टमर केयर पे आपको एक बार कॉन्टैक्ट कर लेना है, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पर टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। रीसेट आप लिखेंगे तो नीचे आपको ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा। थोड़ी देर में फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके वाईफाई के इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे ना, तो इससे आपके वाईफाई का जो इंटरनेट नहीं चल रहा है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।